मेरे Bra का Size भगवान ले रहे हैं। मेरे Bra का Size भगवान ले रहे हैं।
Hey guys, welcome back to our YouTube channel Bol Bachchan media. मैं दास शुभन आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल में। जी हम आपके लिए लेके आए एक खास वीडियो जिसमें जानेंगे कि सुबह से Shweta Tiwari जो उनकी अपकमिंग वेब सीरीज जिसको लेके सुबह से लोग उन्हें इतना ट्रोल कर रहे हैं, उनके इवेंट पे एक किसी ने सवाल जवाब में उन्होंने कुछ ऐसा कह दिया जिसके द्वारा लोग ना खुश हुए। सुबह से लोग उन्हें ट्रोलिंग कर रहे हैं, मीम्स बना रहे हैं, गंदे गंदे भद्दे भद्दे उन पे कमेंट्स किए जा रहे हैं क्योंकि उन्होंने ऐसी बातें कह दी गई थी।
मेरे Bra का Size भगवान ले रहे हैं।
इनको भी इतना सेंस चाहिए क्योंकि ये सेंसलेस तो नहीं है, क्योंकि मैंने जहां तक देखा हूं कि इन्होंने अब तक बहुत से सीरियस कर चुकी है, बहुत से होस्टिंग कर चुकी है, तो ये सेंसलेस तो हो नहीं सकती। क्योंकि उन्होंने कहा था कि भगवान मेरे Bra का Size नाप रहे। यार ये गाइस ये कौन सी बात है, कौन से वे में गई, उनकी थिंकिंग क्या थी, उन्होंने क्या सोच के बोला, यही समझ में नहीं आ रहा है। यहाँ तक कि एमपी के गृह मंत्री नरेंद्र मिश्रा ने भी उन पे की कार्रवाई, क्योंकि उन्होंने कहा कि वो ऐसे ही हमारे भगवान को ठेस नहीं पहुंचा सकते, जिसके द्वारा लोगों को काफी गुस्सा है।
और मैं इस बयान की निंदा करता हूं। मैंने पुलिस कमिश्नर भोपाल को निर्देशित किया है कि तथ्यों की और पूरी विषय की संदर्भ की जांच करके मुझे रिपोर्ट दें।
उनके कहने का मतलब ही पूरी तरह से गलत था। लेकिन मेरे अब तक ये समझ में नहीं आया है कि Shweta Tiwari ने अब तक मीडिया में आके कोई स्टेटमेंट क्यों नहीं दिया। क्या वो वायरल होना चाहती थी? क्योंकि मैं सुबह से देख रहा हूं सिर्फ वो ट्रोल पे ट्रोल होते जा रहे, इंस्टाग्राम पे, ट्विटर पे, हर जगह, फिर भी उनकी आंखें खुली नहीं क्या? क्यों वो अब तक पब्लिक के सामने आके कुछ अपना इंटरव्यू नहीं दी? Shweta Tiwari ने अब तक कोई भी स्टेटमेंट मीडिया में आके नहीं दिया है। क्या वो गलत नहीं है, उनके कहने का मतलब ये है, या उन्होंने कुछ और कहा? लेकिन जो भी कहा हो उन्होंने बहुत ही सेंसलेस बात कही है, जिसके द्वारा इंडिया की पब्लिक ना खुश है और उन्हें सुबह से लेके अब तक ट्रोल पे ट्रोल किया जा रहा है। अब आगे की सच्चाई वो खुद जब मीडिया में आएंगी तो ही पता चलेगा, क्योंकि ना हमें पता है और ना आपको पता है। तो गाइज आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो आप चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलिए और वीडियो को लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आपको नेक्स्ट टॉपिक कौन से वीडियो पे चाहिए, वो हम आपकी फरमाइश पे लाएंगे। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में।